Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर टू डी का, ठीक है ना, लेक्चर नंबर थर्ड, जिसके अंदर हम पढ़ लेते हैं कुछ ऐसी बीमारियां जो कि हमारे central nervous system से जुड़ी हुई हैं, ठीक है ना। तो अगली हमारे पास है alzheimer disease. इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? पार्किंसन पढ़ लिया था, ठीक है ना। पार्किंसन में क्या था? हमारी मेन कपकपाने वाली चीजें थी। अल्जाइमर में क्या होगा? चीजें इंसान भूल जाएगा, उसका जो मेमोरी लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। तो बिल्कुल ध्यान रखना, पार्किंसन अलग है, अल्जाइमर अलग है, ठीक है ना। बच्चे कंफ्यूज करते हैं। तो आओ डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं, इसका क्या चीज है ये। ओके, तो क्या कह रहा है? It is a degenerative. तो ध्यान रखेंगे क्या है ये, डीजनरेटिव ब्रेन डिसऑर्डर है। डीजनरेटिव मतलब पहले ही बता चुका हूं, चाहो तो हिंदी में लिख सकते हो, डीजनरेशन होना, कोई चीज हो धीरे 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 करके खराब होती है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे बता दूं मैं, लोहे में जब जंग लग जाता है तो हम कह सकते हैं वो डीजनरेट हो रहा है, धीरे धीरे करके खराब हो रहा है। That is degenerative brain disorder. हमारे ब्रेन के न्यूरॉन्स धीरे धीरे करके खराब होना शुरू होते हैं। ऑफ अननोन एटियोलॉजी, इसकी कंफर्म एटियोलॉजी नहीं पता, एग्जैक्ट कारण क्या होते हैं इसके। Which is the most common form of dementia, भुलक्कड़पन, चीजों को भूल जाना, ठीक है ना। ये alzheimer disease सबसे ज्यादा कॉमन, इसका अल्जाइमर होगा तो चीजें आपको याद रहेंगी नहीं। That usually starts in late middle age, तो जनरली लेट मिडल एज 40-50 में स्टार्ट होता है और बुढ़ापे में जाकर के और ज्यादा हो जाता है या बुढ़ापे में स्टार्ट होगा। रिजल्ट्स इन, इसकी वजह से क्या रिजल्ट होता है? प्रोग्रेसिव मेमोरी लॉस, है ना। ये चीज ध्यान रखेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन बन सकता है कि बताओ मेमोरी लॉस किसमें होती है, पार्किंसन में, अल्जाइमर में, एपिलेप्सी में, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मेमोरी लॉस होना स्टार्ट होता है। इंपेयर्ड थिंकिंग, हम जो सोच रहे हैं, हमारी जो थिंकिंग है वो कोरिलेट नहीं कर पाते। मतलब हम लोग एक लय में सोचना चाहते हैं, मैं सोचना चाहता हूं कि मैं शाम को आके ये करूंगा, फिर ऐसा करूंगा, ऐसा करूंगा, बस वो सोच ही नहीं पाते इस तरीके से, इंपेयर्ड हो जाती है। डिसओरिएंटेशन, कोई ओरिएंटेशन नहीं है सोचने को लेकर के। And changes in the personality and mood, आपकी पर्सनैलिटी में भी चेंजेस आना स्टार्ट हो सकते हैं। क्यों आएंगे भैया, आप भूल ही गए हो, आप कौन हो, कहाँ रह रहे हो, तमाम बातें होने लगती हैं, मूड में चेंज आना स्टार्ट हो जाता है। There is degeneration of brain neurons, यहां पर ब्रेन के जो न्यूरॉन्स हैं, न्यूरॉन सेल पता है ना, neuro humoral transmission, neuron, neuron पढ़ा था मैं डिटेल में, याद आ गया। वो जो न्यूरॉन होते हैं वो डिजनरेट होना शुरू हो जाते हैं, specially in the cerebral cortex, जो ब्रेन का सेरेब्रल कोर्टेक्स वाला पार्ट होता है, ठीक है ना, उसके जो हिस्से होते हैं जो तुम लोगों ने पढ़ा होगा ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में, है ना, ब्रेन को डिटेल में पढ़ा होगा। तो सेरेब्रल कोर्टेक्स वाला जो पार्ट है उसके जो न्यूरॉन्स होते हैं वहां <laughs> स्पेशली डैमेज आता है। And presence of neurofibrillary tangles, ये जो न्यूरोफाइब्रिलरी टेंगल्स कह लो या प्लेक कह लो, ये एक काइंड की प्रोटीन होती है, ठीक है ना, जो कि हार्मफुल होती है, कंटेनिंग बीटा अमाइलॉइड सेल्स, ठीक है ना। तो जो बीटा अमाइलॉइड सेल्स <coughs> प्लेक्स जो होते हैं कंटेनिंग बीटा अमाइलॉइड सेल्स होते हैं इसके अंदर, ठीक है ना। तो अब जरा यहाँ देखते हैं, हमारे पास एक ये नॉर्मल ब्रेन सेल्स हैं और न्यूरोफाइब्रिलरी टेंगल्स, ये देख लो हल्के हल्के से यहाँ पे गाढ़ा गाढ़ा अलग अलग सा दिखा रहा होगा, ये प्रोटीन्स आना स्टार्ट हो गए हैं। अमाइलॉइड प्लेक्स, ये वाले अमाइलॉइड सेल्स जो है यहाँ पे आना स्टार्ट हो गए हैं अलग टाइप के, ठीक है ना। ये हमारा अल्जाइमर ब्रेन है, बात समझ में आ रही है। <coughs> देन एटियोलॉजी, एटियोलॉजी वैसे इसकी अननोन है, बट अगर हम फिर भी देखना चाहें किन लोगों में ज्यादा पाया गया है, तो aetiological factor for Alzheimer disease में क्या है, कुछ मेटल्स रिस्पॉन्सिबल हैं इसके लिए। कौन कौन से मेटल्स हैं, आर्सेनिक, लीड, कॉपर, मरकरी, है ना। Cardiovascular disease, hypertension, head trauma या डायबिटीज। ट्रॉमा मतलब समझते हैं सर में चोट वोट लग जाए ना। एनवायरमेंटल फैक्टर है तंबाकू, स्मोक, पेस्टिसाइड वगैरह, ठीक है। एजिंग, फ्री रेडिकल जनरेशन, बुढ़ापा आता है तो फ्री रेडिकल बहुत ज्यादा बनने लगता है। जेनेटिक की बात करें तो म्यूटेशन, म्यूटेशन इन एपीपी, अब ये याद रखने की जरूरत नहीं है तुमको इस लेवल पर कि कौन से जीन्स में म्यूटेशन हो जाता है, सिंपल याद रखेंगे म्यूटेशन हो रहा है। और पॉलीमॉर्फिज्म ऑफ एपोई ई फोर जो जीन है, जीन के नाम है ये, तो यहां पर सिंपल तुम जेनेटिक्स, जेनेटिक्स में आगे ऐड कर सकते हो म्यूटेशन, ठीक है, और पॉलीमॉर्फिज्म, इस तरीके से लिख सकते हो, अदरवाइज केवल जेनेटिक फैक्टर लिख के भी छोड़ सकते हो, ठीक है ना। तो ये चार पांच एटियोलॉजिकल फैक्टर है, कारक हैं इसके, जिनकी वजह से अल्जाइमर हो जाता है। आगे अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है हमारे पास पैथोजेनेसिस। अब पैथोजेनेसिस में थोड़ा सा देखना पड़ेगा, यहां पर कुछ चीजें आ, लंबी चौड़ी है यहां पर, फिर भी मैं कोशिश करूंगा इसको किस तरह शॉर्ट कर सकते हो। देखो, risk factor for late onset of Alzheimer 99% cases, late जब आप बुढ़ापा आ रहा है उसी टाइम पर आपको क्या होगा, अल्जाइमर होगा, ठीक है। इंक्रीजिंग एज, ठीक है, और एपोलाइपोप्रोटीन ई फोर एलील, ये वही वाला एलील आ गया, यानी कि जेनेटिक फैक्टर है ये। ये चीज क्या है, एपोलाइपोप्रोटीन ई फोर एलील, जो जीन्स वाले फैक्टर होते हैं वो यहां पे आते हैं। Risk factor for early onset, ये वन परसेंट बहुत रेयर होता है ऐसा। अमाइलॉइड प्रिकर्सर प्रोटीन, जो अमाइलॉइड वाले सेल थे वो बनना स्टार्ट हो जाते हैं, और या किसी को डाउन सिंड्रोम हो उस केस में। तो तुमको ये याद, ये वाला पार्ट है, याद रहे या ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, लेकिन रिस्क फैक्टर अर्ली ऑनसेट और लेट ऑनसेट, ठीक है ना, इसको याद रखना है। अब होगा क्या, जब ये स्टार्ट होता है तो abnormal processing of amyloid precursor protein, जो अमाइलॉइड को बनाने वाले प्रोटीन्स होते हैं उनकी जो प्रोसेसिंग होती है एबनॉर्मल हो जाती है, नॉर्मल नहीं रहती है, ठीक है ना। इसकी वजह से क्या होगा, इंक्रीज फॉर्मेशन या reduce clearance of amyloid beta peptide. जो अमाइलॉइड बीटा पेप्टाइड है, ठीक है, या पेप्टाइड मतलब एक तरह से प्रोटीन आ गया, अमाइलॉइड बीटा पेप्टाइड है, इनका बनेंगे ज्यादा ये, या ये इनका क्लियरेंस कम हो जाएगा, या तो इनकी मात्रा बढ़ जाएगी और या ना मात्रा नहीं बढ़ी तो इनका जो निकलना है ब्रेन से निकलना चाहिए वो निकल नहीं पाते हैं, तो इकट्ठे होने शुरू हो जाते हैं। अब क्या हो गया, दोनों ही कंडीशन में एग्रीगेशन ऑफ अमाइलॉइड बीटा और इन्फ्लेमेशन, इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएंगे और इन्फ्लेमेशन करना स्टार्ट करेंगे। इन्फ्लेमेशन का मतलब पता ही है क्या होता है, सूजन, रेडनेस, है ना, फीवर आना, ये सब इन्फ्लेमेशन के लक्षण होते हैं। देन जो बढ़ा हुआ एमाइलॉइड है वो क्या करेगा, सेरेब्रोवास्कुलर एमाइलॉइड बीटा डिपोजिशन, ये सेरेब्रोवास्कुलर पार्ट जो है ब्रेन का वहां पे इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या होगा, न्यूरॉन डिजनरेशन, जैसे ही इकट्ठे होंगे तो न्यूरॉन का डिजनरेशन स्टार्ट हो जाएगा, या एट्रोफी ऑफ हिक्को, हिप्पोकैम्पल एरिया, जो ब्रेन का पार्ट होता है उसकी एट्रोफी होना स्टार्ट होएगी। एट्रोफी मतलब एक तरह से उसको बर्बाद करना शुरू करेगा और न्यूरॉन को डिजनरेट करना स्टार्ट करेगा। लॉस ऑफ कोलिनर्जिक न्यूरॉन, जैसे ही कोलिनर्जिक न्यूरॉन का लॉस होना स्टार्ट होगा हमारी alzheimer disease हो जाएगी। तो या तो कोई एक लाइन ऐसे पकड़ लो या ऐसे पकड़ लो। इन्फ्लेमेशन होगा तो एक्स्ट्रा सेलुलर न्यूराइटिक और सेनाइल प्लेग, यहां पे प्लेग <coughs> सॉरी, यहां पर प्लेग का डिपोजिशन क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाता है। तो सिंपल है, अमाइलॉइड प्रिकर्सर प्रोटीन एबनॉर्मल हो गए हैं, इनका क्लियरेंस कम हो गया है या फॉर्मेशन बढ़ गया है, ये इकट्ठे हो गए हैं। एग्रीगेट का मतलब इकट्ठा हो जाना, हिंदी लिख लो इसकी, इकट्ठे हो गए हैं। इकट्ठे होने के बाद ये डिपॉजिट होना स्टार्ट हो गए हैं। एक होना इकट्ठा होना, फिर हो गए वहीं पर उसी पार्ट में, कौन से हिस्से में, ब्रेन में बढ़ गए ये, ब्रेन में फिर सेरेब्रोवास्कुलर वाले पार्ट में जाकर के डिपॉजिट हो गए ये। जब डिपॉजिट होंगे तो न्यूरॉन का डिजनरेशन होगा, डिजनरेशन होगा तो लॉस ऑफ कोलिनर्जिक न्यूरॉन। अब कोलिनर्जिक पता है ना, एड्रेनर्जिक कोलिनर्जिक पढ़ा हमने स्टार्टिंग में, ठीक है। जो न्यूरॉन कोलिनर्जिक को निकालते हैं, कोलिनर्जिक हमारा जो वो है, आ, क्या कहते हैं, केमिकल है, वो न्यूरॉन का लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा और फिर क्या हो जाएगा, alzheimer disease हो जाती है। क्लियर है? तो पैथोजेनेसिस किस तरह से डिजीज जनरेट हुई है उसका हम लोगों ने यहां पर जितना कोशिश हो सको पैथोजेनेसिस को जो कोई भी जैसे पढ़ रहा हो फ्लो चार्ट के फॉर्म में ही कर सकते हो। आप इसमें एक काम कर सकते हो, मान लो एक कोई एक आध कोई पॉइंट है, ये वाला पार्ट चलो मानो तुमने कहा नहीं पढ़ना हमें, ठीक है ना, तो तुमने कहा हम ये वाला पार्ट यहां से हटा देते हैं, हटा दो भैया, यहां से ऐसे चल के आ जाओ, ऐसे ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे, खत्म कहानी, उसको हटा दो, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। लेकिन फ्लो चार्ट की फॉर्म में याद करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा लिखना नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिक अंडरस्टूड हो जाएगा। तीन नंबर के लिए इतना फ्लो चार्ट पर्याप्त है, फुल नंबर मिलेंगे। देन क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो क्या क्या देखो दिक्कतें आना स्टार्ट हो जाती हैं। Confusion with time and location, कौन क्या टाइम है, मैं कहां खड़ा हूं नहीं पता, भूल गए। Difficulty in completing familiar task, जो काम रोज करते हैं, मान लो रोज रोटी बना रहे हैं या रोज पढ़ाई कर रहे हैं, कोई ऐसी चीजें हम रोज करते हैं उसमें एक्सपर्ट है, भूल गए वो।
मिसप्लेसिंग आइटम, चीज रख के भूल गए। डिफिकल्टी सॉल्विंग प्रॉब्लम, जो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं वन प्लस वन टू टू या फोर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। मेमोरी लॉस, मेमोरी लॉस तो होना स्टार्ट हो ही जाता है। Withdrawal from social activity, social activity मन नहीं लगेगा भाई, क्योंकि चीजें लोग याद नहीं आ रहे हैं, लोगों की बातें समझ में नहीं आ रही हैं, चीजें याद नहीं रह रही, तो कटेगा इंसान। पुअर जजमेंट, जजमेंट नहीं दे पाएगा, कोई अगर फैसला लेना है तो नहीं ले पाएगा। Trouble with image and spaces, जो सामने इमेज देख रहा है, स्पेस है, उससे उसे दिक्कत होना स्टार्ट हो जाती है। अनफाउंडेड इमोशंस, ऐसे ऐसे इमोशंस आएंगे जो उसने सोचे नहीं है। डिफिकल्टी विद वर्ड्स, उसे बोलने में भी दिक्कत आना स्टार्ट होती है। तमाम इसके क्या है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है, ये सब दिक्कतें आ रही हैं, इसका मतलब आपको अल्जाइमर की शुरुआत हो चुकी है। नेक्स्ट है नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट हम दो तरीके से करेंगे। अच्छा, ये दिमागी वाली दिक्कतों में कॉमन ट्रीटमेंट चलते हैं। टाइप ऑफ डिमेंशिया, इसकी जरूरत नहीं है हमें याद रखने की। सबसे पहले क्या है, इंजॉयबल लीजर एक्टिविटी। लीजर मतलब फुर्सत के पल, पर पेशेंट प्रेफरेंस, यानी कि उसको जितना हो सके खुशियों के पलों में जीना है, ठीक है ना। मेंटल स्टिमुलेशन, कुछ ऐसे काम करने हैं जिससे दिमाग की कसरत होती है, जैसे कि पजल सॉल्व करने की कोशिश करनी है, वर्ड गेम्स खेलने हैं, पास्ट या रेमिनिसेंस थेरेपी, ठीक है ना, पिछली बातों को याद रखने के लिए थेरेपी कराई जाती है जिससे कि वो पिछली बातों को ज्यादा से ज्यादा याद रख सके। इंडोर गार्डनिंग, बैकिंग, ठीक है ना। तो ये सब चीजें क्या है, इससे क्या है, दिमाग की कसरत होती है, यानी वो सारे काम करने हैं जिससे दिमागी कसरत होती है, उससे क्या होगा, आपका नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में आता है। Occupational therapy training in coping strategies and cognitive aids. Cognitive मतलब तार्किक चीजें करवाई जाएंगी। ऑक्यूपेशनल थेरेपी जहां पे आप वर्क करते हैं वहां पे कुछ चीजें ऐसी कराई जाएंगी आपसे जिससे कि आपका क्या है, रोजमर्रा में जो काम करना थोड़ा सा आसान होगा, फ्रेंडली हो जाएगा। Then structural, structured physical exercise program, कुछ एक्सरसाइज वगैरह होती है, ठीक है। तो कॉमन चीजें हैं दिमाग वाले में। एक तो ये मेंटल स्टिमुलेशन प्रोग्राम बड़ा कॉमन है, सब में कराया जाता है। ऑक्यूपेशनल थेरेपी, कोई इंसान भाई काम भी कर रहा होता है तो उसके ऑक्यूपेशन से रिलेटेड थेरेपी रहती है, जहाँ पे वो काम कर रहा है, कैसे करेगा क्या नहीं करेगा, ठीक है। तो ये कंडीशन है किस किस केस में ऐसा है, इसको तुम्हें याद रखने की जरूरत नहीं है, ये याद रखना है ये वाले पार्ट, ठीक है। देन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। अब फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में भी तुम्हें ड्रग्स वाला पार्ट याद रखना है, ये जस्ट नॉलेज के लिए है, ठीक है। ये तीन पार्ट तुमको याद नहीं करने हैं। कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर, ये एंजाइम जो है ना, हम-, क्योंकि हमारा जो कोल-, अ, कोलिनर्जिक न्यूरॉन थे वही डिस्ट्रॉय हो रहे थे, यानी कि उसके अंदर से जो हमारा जो एसिटाइल कोलिन है वो नहीं निकल पाएगा, और ये जो एंजाइम जो एसिटाइल कोलिन को हमारा ब्रेक कर देता है तो हम उस एंजाइम को ही रोकेंगे। तो कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर है ना, डोनपेजिल, रिवास्टिजिमिन, गैलेंटामिन, ठीक है ना। Then N methyl D aspartate receptor antagonist, जिसके अंदर, आ, मेमेंटिन आता है, देन कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग मिला करके दी जाती है। तो ये बड़ी कॉमन कॉमन सी है। अच्छा, ये प्रोप्राइटरी नेम बड़ी कॉमन सी, अ, दवाइयों के नाम है, तुम लोग एज ए फार्मासिस्ट चाहो तो याद रख सकते हो, कभी किसी को कुछ है तो बता सकते हो कि हाँ ये एक मेडिसिन है, कब लॉन्च हुई थी हमें इससे मतलब नहीं है। वैसे ये वाले पार्ट मैंने बताया, इनसे हमें मतलब नहीं है। मेन हमें ध्यान रखना है कौन कौन सी मेडिसिन हम लोग यहाँ पे दे सकते हैं। ये पार्ट अपनी नॉलेज के लिए तुम याद कर सकते हो एज ए फार्मासिस्ट, ठीक है ना। एग्जाम में केवल ड्रग वाला पार्ट आएगा, क्लियर है, ठीक है ना। कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर हम पढ़ चुके हैं।
शुरुआत इसी चैप्टर से हुई थी हमारे पास, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था जब न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन पढ़ा था, उसी वाले चैप्टर में था ये, ठीक है। नीचे कुछ मेडिसिन है हमारे पास, ये तुम लोगों को क्या कर लेनी है, याद कर लेनी है। बात समझ में आ रही है? और ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। तो सिंपल था। देखो ये जो अब चैप्टर है pharmacotherapeutics, बड़ा आसान है, डेफिनेशन पक्का पढ़ लो और पैथोजेनेसिस पढ़ लो, बाद बाकी चीजें एटियोलॉजी तो कहीं ना कहीं मतलब जैसे दिमाग की चीजें तो क्या क्या लिख सकते हो, हेड इंजरी, ट्रॉमा, ठीक है, आ, कुछ इस तरह से बातें जो दो चार कॉमन कॉमन सी है उनको तुम लिख सकते हो एटियोलॉजी में, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा क्या था, फार्माकोलॉजिकल, जो फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट होता है वो थोड़ा याद करने वाला पार्ट होता है, ठीक है। बाद बाकी तो इसमें चीजें थोड़ा सा मिला मिलो के लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन सब में नहीं लिखो, कोशिश करो याद करना है। तो छोटे छोटे लेक्चर बनेंगे अब इसके, हर एक टॉपिक के, टॉपिक के कोशिश करना है साथ के साथ इसे याद करते हुए चलना है, ठीक है ना। लेक्चर के नोट्स फिर बता रहा हूं मैं कहां मिल जाएंगे, यूट्यूब के जितने भी लेक्चर है मेरे उनके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया रहता है, वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, ये ऐप है, अगर ऐप से आपको पढ़ाई करनी है तो। और सबसे बड़ी चीज, यस, रिवीजन करना है, ठीक है ना। रिवीजन करते रहो, पढ़ते रहो, बहुत अच्छे नंबरों से पास हो जाओगे। All the best.